Good morning class fourth. बच्चों सब्जेक्ट है आपका English one, so please open your English one book और इसमें देख लीजिए आज हम क्या पढ़ने जा रहे हैं। तो सबसे पहले अपनी बुक ओपन करिए और ध्यान से देखिए। ओके, इसमें आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं new lesson, lesson number 4, our national bird. ठीक है, हमारा राष्ट्रीय पक्षी। तो हमारे राष्ट्रीय पक्षी क्या है, हमारा राष्ट्रीय पक्षी कौन है, उसके बारे में आज हम पढ़ेंगे। तो देख लीजिए, अपनी बुक ओपन करिए, पेज नंबर 37। सुनिए, the peacock is India's national bird. तो हमारा जो नेशनल बर्ड है हमारी, वो कौन है, राष्ट्रीय पक्षी कौन है हमारा? हमारे नेशनल बर्ड है पीकॉक, मोर हमारी राष्ट्रीय पक्षी है। It is the most beautiful of all the birds. जितने भी विश्व में जो बर्ड होंगी उनमें सबसे सुंदर जो बर्ड है वो कौन है? पीकॉक है। It is a very colourful bird. आपने पिक्चर देखी होगी, किसी ने रियल में देखा होगा, तो मोर कैसा होता है, एक बहुत ही ब्यूटीफुल कलरफुल होता है। ठीक है, it is found in many parts of India. हमारे भारत देश के कई भागों में पीकॉक पाया जाता है। It is also see in Ceylon, Java, Borneo and Malaya. तो ये और भी कुछ पार्ट्स हैं जहाँ ये पाया जाता है, जैसे सिलोन हो गया, Java, Borneo and Malaya. The peacock is a large bird, it has a long graceful neck. ये बहुत ही बड़ी चिड़िया होती है, बहुत बड़ी है ये, और इसकी जो गर्दन है, नेक है, वो बहुत ही ग्रेसफुल है, बहुत चमकदार है। It has a small beak, एक छोटी सी बीक होती है इसकी, चोंच होती है। स्मॉल बीडी आईज, आईज होती हैं छोटी छोटी। It has a small beak, small beady eyes with a crest on its head. और सर पे क्या होता है, पंख जैसा आप देख रहे हैं, मोर पंख जैसा सर पे होता है। What makes a peacock outstanding and is, is it is its bright shining tail. और टेल कैसी होती है, बहुत ही सुंदर, बहुत ही शाइनिंग वाली इनकी पूंछ होती है। It is deep rich blue green in colour. इसका कलर कैसा होता है, ब्लू कलर होता है। देयर आर वॉयलेट आईज, और आईज कैसी होती है, वॉयलेट होती है। Like spots on its tail feathers. ठीक है, इनके बदन में कुछ स्पॉट्स होते हैं, टेल में फैदर्स होते हैं, पंख होते हैं। Feathers of a peacock are very beautiful. जो पीकॉक के फैदर्स होते हैं, पंख होते हैं, वो बहुत ही सुंदर होते हैं। ठीक है, ये देखिए beautiful. Next para, peacock dance is a popular dance. मोर का जो नाच होता है वो बहुत ही पॉपुलर है, बहुत फेमस होता है। When the sky is overcast in the rainy season, जब बारिश वाला मौसम होता है, रेनी सीजन होता है, तो जो पीकॉक है वो बहुत खुश होता है। A dancing peacock is a delight sight, delightful sight. मोर का नाच, कभी अगर हमें लाइफ में अगर कभी मोर का नाच देखने को मिलता है तो वो क्या होता है, बहुत ही मतलब दिल को बहुत ही खुशी देता है, बहुत अच्छा लगता है पीकॉक का डांस देखना। It spreads its feather like a fan on its back. ये अपने पंख फैलाता है। स्प्रेड मतलब खोलना, फैलाना, लाइक अ फैन, कैसा, जैसा पंखा होता है उस तरह से ये अपने फैदर, फैदर्स को फैलाता है और अपनी, ऐसा लगता है किसकी तरह लगता है, जैसे कि फैन होगा इसके बैक में। It begins to dance, और डांस करने लगता है। When dancing it raises its tail and changes it into a semi circular shape. और जब ये डांस करता है तो अपनी जो इसकी क्या है, dancing raises the tail, raise tail, tail को बढ़ाता है और चेंज कर देता है एक सेमी सर्कुलर शेप में। It jumps from one tree to another, एक पेड़ से दूसरे पेड़ पर ये जंप करता है। A peacock dance done in a group is a fascinating sight. और जो पीकॉक का डांस होता है वो जो ग्रुप में होता है, झुंड में होता है, तो वो, वो भी क्या है, एक ऐसी साइट मतलब दृश्य है। कैसा दृश्य है, बहुत ही सुंदर। The female peacock is called peahen. जो फीमेल पीकॉक होती है वो पीहन कहलाती है। It is not so beautiful, वो ज़्यादा सुंदर नहीं होती। The peacock can fly short distances. जो पीकॉक होता है वो केवल थोड़ी सी ही दूरी में उड़ सकता है, ज़्यादा हाइट पे नहीं उड़ सकता। ठीक है, next page. They can fly up to a reasonably, reasonably tall tree. ठीक है, एक, अ, जिसकी हाइट बहुत ज़्यादा ना हो उसी पेड़ तक ये फ्लाई कर सकते हैं। दे हाउएवर रन स्विफ्टली, लेकिन भागते कैसे हैं, बहुत तेज़ी से। The peacock's voice is not very sweet, it is shrill. इनकी जो आवाज़ होती है वो ज़्यादा सुंदर नहीं होती। It is shrill मतलब चुभने वाली आवाज़ होती है। Next, the peacock eats worms, seeds, grains and insects. ये छोटे मोटे कीड़े मकोड़े खाता है, अनाज खाता है और छोटे मोटे कीड़ों को खाता है। The snake is its biggest enemy. और इसका सबसे बड़ा जो दुश्मन है वो कौन होता है, सांप। Wherever it sees them it kills them. और जहाँ भी ये पीकॉक को देखता है उसे मार, जहाँ भी ये सांप को देखते हैं वहाँ उसे मार देते हैं। Peacock lives in flocks in their wild state. ये जंगल में रहते हैं अपने समूह के साथ, अपने झुंड के साथ ये जंगलों में रहते हैं। A flock consist of two और थ्री हंड्रेड पीकॉक। और उस फ्लॉक में कितने, अ, पीकॉक होते हैं, दो से दो सौ से तीन सौ। The peahen lays eggs which are hatched in a month's time. जो पीकॉक अंडे देते हैं वो एक महीने में हैच हो जाते हैं। The feathers grow three times. और जो उनके फैदर्स हैं वो कितनी बार बनते हैं, तीन टाइम बनते हैं, तीन बार नए फैदर्स आते हैं। The feathers of a peacock are widely use. जो पीकॉक के पंख होते हैं वो बहुत ज़्यादा तरह से यूज़ किए जाते हैं। They are collected by children. बच्चे उन्हें कलेक्ट करने का बहुत शौक रखते हैं। All over the world and use as bookmarks. और बुक मार्क भी उनको बनाते हैं।
बुक मार्क का मतलब आपको पता है, जैसे कि हम कोई पेज खोलना चाहते हैं और वो पेज हमें नहीं मिलता है तो हम उसके बीच में वो जो फैदर है पीकॉक का उसे रख देंगे तो वो हमारा बुक मार्क बन जाएगा और हम सीधे टर्न करेंगे तो जो पेज हम खोलना चाहते हैं वही पेज खुलेगा, ठीक है। Do you know peacocks are a great friend of the farmers. और पीकॉक जो होते हैं वो किसानों के बहुत अच्छे दोस्त होते हैं। They are found mostly in fields, और ये ज़्यादातर ये मैदानों में पाए जाते हैं, फील्ड्स में पाए जाते हैं। They eat up harmful insects, ये जो हानिकारक कीड़े होते हैं, हार्मफुल कीड़े होते हैं, उनको खा जाते हैं। They thus protect crops and plants, और ये किसकी रक्षा करते हैं हानिकारक कीड़ों को खाकर? क्रॉप्स की, जो प्लांट्स होते हैं, खेती होती है किसानों की, उनकी रक्षा करते हैं, प्रोटेक्ट करते हैं। ओके, तो ये है बच्चों आपका लेसन नंबर फोर। तो आपने इसको एक बार रिवाइज करना है, एक बार रीड करना है, उसके बाद हम इसमें आगे बढ़ेंगे एक्सरसाइज के साथ। तो सबसे पहले आप इसको एक बार रीड कर लीजिए, रिवाइज कर लीजिए। ओके।